नमस्कार मित्रूं, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं हमारे YouTube चैनल में मुत्रूं है वडियो मेजरासी वाले जाध को के लिए बहुत फी ऐंपोर्डेन, बहुत खासर, बहुत हैं महत्मुन रहने वाला है क्योंकि में सरासी के लोगों के जीवन में आपके बार बहुत बड़ा चमतकार होने वाला है में सरासी के लोगों के जीवन के सारी के सारे समस्याओं से सारी के सारे दुख तगलिफों से सारी के सारे कष्टों से कई प्रकार के समस्याओं से आपको सुर्कार विफ्राप्त होने वाला है आपके जीवन में धंदोलत विफ्राप्त होंगे में सरासी के लोगों के जीवन के सभी प्रकार के कष्ट विदर होंगे सभी प्रकार के चाहें विफूरी होंगे और कई प्रकार के जरुतों को भे आ चैनल को सस्क्राइब अवस्य कर लें ताकि रोजाना रासी फल आपको समय से मुल सकें और आप आने वाले दनों को बहत्र बना सकें असलिए कमेंट वोक्स में जैमाता दिया वस्ते हैं लिखें बहुतने उपयोग हैं और कफी खास रहने वाला हैं आपको इस जीबन में लगातार चमतकार देखताव दिखाई देने वाला हैं इस राशी के जात्कों के बारवे भाव में गोचर चंदरदेव का हो रहा है इनसे आपके मांचिक तनाव को ये बढ़ा सकता है प्रन्तु आप अपने वेहवारिक सोभाव के कारण सवे चुनोतियों को पार पाने में चफलता पुरुवग कामियाव रहेंगे वेपार के छेत्र में आपका नवास्य खर्चों हो सकता है तथा हानी होने की आसंका भी बन रही है ऐसे में थोड़ा सधैर आपको जरूर रखने होंगे कारियों में आपको विशेश ध्यान देरे की जुरत रहेंगी पारिवारिक सदस्यों के सहयोग में भी आपको बढ़ोतरी देखी जा सकती है तथा बारवे भाव में गोचर कर रहे चंदर देव का आपके जीबन में पारिवारिक रिष्टों को मजबूत कर सकता है पारिवारी कर्चों पर भे नियंतर्ण बनाये रखने की जरूरत रहेंगे कोई भी निरणे बहुती सोंच समच कर लेने का प्रियाज आप अवस्य करें घर-परिवार के सभी समस्याओं का समधान आसानी से आप कर सकते हैं तथा ध्यारिके साद आपको काम्यावी भी प्र आपके सुचने समझने और आपके एक्षा सक्ति में बढ़ोतरी करने के विशे स्मोके भी आपको फराप्त हो सकते हैं। आपके समाजिक शेतर में विस्तार होगा और पहार और समान का लाव भी आपको फराप्त होंगे। अवस्ते रखें तथा भायों का सहियोग भी आपको फराप्त होंगे। भविस्ते की योजनाओं पर चर्चा कर सकते हैं और आपके जीवन में भी आपको सफलता हासिल हो सकते हैं। आपके सुचने, समझने और अपने एक्चा सकती में बढ़ोतरी करने के विसे समोके भी आपको अवस्ते हैं प्राप्त होंगे। तथा आपके किस्मत में भी बड़ा चमतकार होने वाला है। अत्यदिक भाग दोड के कारण दैनिक दिंचरिया भी आपका अवविस्तित हो सकता है। आप थोड़े प्रिसान हो सकते हैं। ऐसे समय में आपको खान-पान का ध्यान जरूर रखने होंगे। आप अपने खान-पान परध्यान अवश्य रखने का प्रियास करें। सुवे देव को जल में रोली मिला कर अर्पित करें। तथा हनुमान चलिशा का तीन बार पार आपके सभी कार्यों में सहायक सिद्ध होंगे। मित्रों में सराशी के जातकों को बताना चाहेंगे। कि अगर आपके जीवर में वैपार, वैवसाय, करियर लव लाइप में अगर आपको किसी प्रकार की मुसीबतें, तकलिफों या समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। वैसे में अगर आप उन सभी समस्याओं को दूर करना चाहते हैं, आप अपने जीवर में कुछ अच्छा बदलाव करना चाहते हैं। उन सारी के सारी बातों को मातालक्ष्मी के साथ जरूर सेयर करें। तथा मातालक्ष्मी को आप अपने जीवर में जो भी प्राप्त करना चाहते हैं, जो भी आपके एक्छाएं हैं, वो भी मातालक्ष्मी के साथ जरूर सेयर करें। ऐसा करने से आपके जीवन में आपको खुशियों के प्राप्ति होंगे और आपको विशेश रूप से जो भी आप पाना चाहते हैं वो भी आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं कारी शेतर में आपको बैपार के शेतर में कुछ लाब प्रद सौधे भी प्राप्त होंगे आपको अपने सौधों को प्राप्त करने के वहत्र नमों के भी प्राप्त होंगे आपके जो सकर्मी हैं नोकरी पेसा वाले जातकों को सकर्मियों का सहियोग अवस्य प्राप्त कारियों को वहत्रिन तरीके से पूरा करने के आप अलग तरीके से डील कर सकते हैं यह समय मित्रों मेश रासी के जात्कों के लिए काफिस सुब रहेंगे और आपको अविस्ट्रकता के अनुसार कारिसेली में बदलाव करने के वहत्र नमोके भी प्राप्त होंगे आपके द्वारा लिया गया निरने भे मुत्तम सिद्ध होंगे चात्र भे नए बैवसाइक और अच्छे अविस्ट्रकता के अनुसार अपने कोसल का चुनाव कर सकते हैं जीवन साथे आपके सभे परियतनों को आपका पुर्ण सहियोग दे सकते हैं संतान के भविस्ट्र के प्रते आप थोड़े से चिंतित रह सकते हैं ऐसे में संतान के दायत्व के पूर्ति करना आपके लिया आवस्ट सकोंगे परिवारे के इस्तितियां भे आपके पक्ष में बनी रहेंगे और परिवार के लोग भी आपका सहीयोग कर सकते हैं प्रेम जीवन में अपेक्षा से अधेग आपको जीवन में निराशा भी सामना करना पड़ सकता है ऐसे समय में धहरता है आपके जमापूंजी ही आपके लिस्प रहेगा आपको लाब भी अवस्से फ्राप्त होंगे लाब की स्थितियां भी आपके उत्तम रहेंगे आपका स्वास्त भी पहले से काफे बहतर बना रहेगा मत्रों आप किसी नए वाहन नए घर या नए प्रूपर्टी की खरिदारी कर सकते हैं जो के मेश राशी के सपनों को साकार कर सकता है तथा आपके द्यानिक दिन चाहिए